सब्सक्राइब करें Mahendra Guru YouTube channel, bell button पर क्लिक करते ही पाएं हर एक वीडियो की लेटेस्ट अपडेट।
गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका महिंद्रा गुरु के यूट्यूब चैनल पे। और आज बात करेंगे Expected Questions पार्ट 15 क्लास 50, यानी चैनल वही, सब्जेक्ट वही, केवल फ्रेंड्स टाइमिंग चेंज हुई है। यानी जो वीडियो हम लोग देखते थे, जो क्लास करते थे हम लोग 10 टू 11, वो शिफ्ट हो गई है नए समय पे 9 से 10, वो भी कुछ दिनों के लिए, क्योंकि आपके मैथ्स गुरु छुट्टी पे हैं इसीलिए। बाकी बात फिर हम लोग आ जाएंगे उसी समय पे, तब तक सेशन का एंजॉय करें। और जैसे ही रीजनिंग खत्म होंगी आपकी 8 टू 9 लगे हाथ हो जाएंगे आपके GS के क्लासेस। चलिए बढ़िया है, यानी बीच में जो गैपिंग होता था वो गैपिंग अब बंद हो गई है। चलिए तो सेशन को स्टार्ट करें। और आज देखिए बिल्कुल नए तरीके के क्वेश्चंस, कुछ साइंस के क्वेश्चंस देखेंगे, कुछ मिसलेनियस देखेंगे, लेकिन पहले स्टार्ट करें साइंस के कुछ क्वेश्चंस। चलिए देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अ ट्रांसफार्मर वर्क विथ, एक ट्रांसफार्मर डैश के साथ कार्य करता है, डायरेक्ट करंट ओनली, केवल दिष्ट धारा, both AC and DC. Good evening everyone, good evening, good evening. चलिए सेशन पे कंसंट्रेट करें। बोथ एसी एंड डीसी, प्रत्यावर्ती एवं दिष्ट धारा दोनों, अल्टरनेटिंग करंट ओनली, केवल प्रत्यावर्ती धारा, या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। चलिए जल्दी जल्दी क्वेश्चन बनाइए, क्या होगा। एक ट्रांसफार्मर किस करंट के साथ कार्य करता है, किस धारा के साथ कार्य करता है। चलिए राहुल कुमार ने कहा ओनली एसी करंट, मनोज कुमार ने कहा एसी, संजय कुमार ने कहा एसी, सब एसी में लगे पड़े हैं। That means केवल अल्टरनेटिव करंट, केवल प्रत्यावर्ती धारा। यानी friends if the current flows in the same direction, अगर सेम डायरेक्शन में धारा बहेंगी किसी भी सर्किट में, किसी भी परिपथ में, तो उसे हम लोग डायरेक्ट करंट कहेंगे। और and if the direct direction of the current is constantly changing then it is called alternating current. यानी जो एसी होए वो फ्लक्चुएट करेगा। देख लीजिए, आप ऐसे समझिए कि जो हम लोग बैटरी की बात करें या घर में इन्वर्टर की बात करें, तो इन्वर्टर के जो काम करता है किस पर, डायरेक्ट करंट पे, वो सीधा एक लाइन पे चलेगा। और जो एसी है वो क्या होगा, what is AC and DC sir? AC यानी अल्टरनेटिव करंट, यानी हम ऐसे समझें कि जो बिजली हमें डायरेक्ट पावर हाउस से सप्लाई होता है, और जो बिजली हमें मिलती है घर में इन्वर्टर के जरिए, इन्वर्टर के जरिए जो बिजली मिलती है that, that is called direct current. और जो पावर सप्लाई इलेक्ट्रिसिटी से मिलती है हमें दैट इज कॉल्ड एसी, यानी अल्टरनेटिव करंट, प्रत्यावर्ती धारा। ठीक है, चलिए देखिए next question, electric current is measured using which of the following instrument. विद्युत धारा को निम्नलिखित में से किस उपकरण द्वारा मापा जाता है? एमीटर, वोल्टमीटर, एनीमोमीटर या वाटमीटर। विद्युत धारा को निम्नलिखित में से किस उपकरण द्वारा मापा जाता है? चलिए हरिंदर सिंह नाम ले लिया आपका। चलिए जल्दी बताइए क्या होगा। विद्युत धारा को निम्नलिखित में से किस उपकरण द्वारा मापते हैं? चलिए रोशन जी ने बढ़िया समझाया, फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज टू एमीटर के जरिए इलेक्ट्रिक करंट की मेजरमेंट करी जाती है, एन-, एनीमोमीटर के जरिए स्पीड ऑफ विंड यानी हवा की गति को हम लोग मेजरमेंट करते हैं एनीमोमीटर से, और वाट मीटर से electric power, electric power. Volt meter की चर्चा पहले ही कर चुके हैं, थोड़ी सी क्वेश्चंस आपके लिए भी छोड़ के जाएँ। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि वोल्ट मीटर से हम लोग क्या मेजरमेंट करते हैं। मैंने बता दिया एमीटर, इलेक्ट्रिक करंट, विद्युत धारा, एनीमोमीटर बता दिया, स्पीड ऑफ विंड यानी हवा की गति, वाट मीटर बताया, इलेक्ट्रिक पावर। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है वोल्ट मीटर से हम लोग क्या मेजरमेंट करते हैं। ठीक है, चलिए, to an observer and the on the lunar surface during day time the sky will appear to be. चंद्रमा की सतह पर एक पर्यवेक्षक को दिन के दौरान आकाश डैश दिखाई देगा। येलो, लाइट येलो, हल्का पीला, नीला, नारंगी या काला। चलिए बहुत बढ़िया, पोटेंशियल डिफरेंस, जिसने टाइप किया पोटेंशियल डिफरेंस वोल्ट मीटर की, बिल्कुल राइट। चंद्रमा की सतह पर एक पर्यवेक्षक को दिन के दौरान आकाश दिखाई देगा कैसा? ब्लैक, काला। क्यों दिखाई देगा फ्रेंड्स? इसके पीछे कुछ ना कुछ तो रीजन होगा। देखिए, the moon has no appreciable atmosphere, यानी वायुमंडल चंद्रमा के पास नहीं है।
to do this scattering. यानी जब वातावरण नहीं है, वायुमंडल नहीं है, तो प्रकीर्णन नहीं होगा, प्रकीर्णन नहीं होगा तब स्काई क्या होगा? So the sky appears dark, यानी काला। दैट मीन्स वहां पे एटमॉस्फेयर का अभाव है, एटमॉस्फेयर का अभाव है तो प्रकीर्णन यानी क्या होना, लाइट का फैल जाना। प्रकीर्णन के कारण ही बात करेंगे जो प्रिज्म यानी इंद्रधनुष वगैरह जो दिखाई पड़ता है किससे, आई बात है समझ में? चलिए देखिए next question, a small drop of oil spreads over water because, तेल की एक छोटी बूंद पानी पर फैलती है, जल पर फैलती है, क्योंकि oil has a higher surface tension, तेल में पृष्ठ तनाव उच्च होता है। Water has higher surface tension, जल में पृष्ठ तनाव उच्च होता है। Oil has a higher viscosity, तेल में उच्च श्यानता है। या water has a higher viscosity, पानी में उच्च श्यानता है। चलिए बताइए कि तेल की एक छोटी बूंद पानी पर फैलती है, क्यों फैलती है? चलिए, water has a surface tension. Friends केवल सरफेस टेंशन कहने से काम नहीं चलेगा यहां, क्योंकि आपके ऑप्शन में क्या दिया है, ऑयल भी है, वाटर भी है। दैट मीन सरफेस टेंशन के कारण और क्या-क्या घटनाएं होती है। देखिए कभी-कभी क्वेश्चंस आता क्या है कि गर्म सूप या गर्म खाना या गर्म भोजन जब हम ग्रहण करते हैं, खाते हैं, तो हमें ज्यादा टेस्टी महसूस होता है। क्यों? सरफेस टेंशन के कारण, पृष्ठ तनाव के कारण। यानी पृष्ठ तनाव क्या है? देखिए surface tension is the elastic tendency of liquids. पृष्ठ तनाव तरल पदार्थ की लोचदार प्रकृति है, प्रवृत्ति है, जो उन्हें कम से कम सतह क्षेत्र को अर्जित करता है, यानी फैलता नहीं है। अब देख लीजिए, ठंडा भोजन खाइए, ठंडा खाना खाइए, वो पूरे जीभ में फैल जाएगा, हमें टेस्ट पता नहीं चलेगा। लेकिन जैसे ही गर्म खाना खाते हैं, कहते हैं बहुत सा टेस्टी है, बिकॉज क्यों? सरफेस टेंशन के कारण वो ज्यादा फैलता नहीं है और इसी कारण से हमें स्वाद महसूस होता है। देखिए सामने सरफेस टेंशन क्या है? पृष्ठ तनाव तरल पदार्थ की लोचदार प्रवृत्ति है जो किसी भी लिक्विड को कम से कम सतह क्षेत्र को अर्जित करता है, फैलता है। पृष्ठ तनाव एक महत्वपूर्ण गुण है जो कई पारिस्थितिकी तंत्रों पर स्पष्ट रूप से प्रभाव डालती है, इसलिए तेल की एक छोटी बूंद पानी पर फैलती है क्योंकि जल में पृष्ठ तनाव अधिक होती है। कुमार सोनू क्या करें, नाम लें या क्लास चलाएं या अरे एंजॉय करिए, नाम नाम के पीछे पड़े हैं। चलो सोनू कुमार नाम ले लिया आपका। आई बात है समझ में, क्या है सरफेस टेंशन? कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए अब। चलिए देखिए next question, in a photocell light energy is converted into, एक फोटोसेल प्रकाश में ऊर्जा डैश में परिवर्तित हो जाती है। पोटेंशियल एनर्जी, स्थितिज ऊर्जा, केमिकल एनर्जी, रासायनिक ऊर्जा, हीट एनर्जी, तापीय ऊर्जा या इलेक्ट्रिक एनर्जी, विद्युत ऊर्जा। चलिए नहीं फ्रेंड्स, आज रीजनिंग की क्लासेस नहीं हुई, सर छुट्टी पे है, कल से आपकी क्लास कंटिन्यू हो जाएंगी। चलिए अमजद अंसारी जी आपका भी नाम ले लिया, पवन कुमार। चलिए बताइए क्या होगा कि एक फोटोसेल प्रकाश में ऊर्जा किस रूप में परिवर्तित होती है? बहुत बढ़िया राहुल कुमार, इलेक्ट्रिक एनर्जी। देखिए that means एक फोटोसेल लाइट में जो एनर्जी स्टोर होता है वो कन्वर्ट किसमें होता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। किसमें कन्वर्ट होगा? यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो किसमें? Chemical energy into electrical energy. चलिए, lycopene is a type of chloroplast found in. Lycopene एक प्रकार का हरित लवक है जो डैश में पाया जाता है। क्या होगा ऑप्शन? लीफ, पत्ता, टोमेटो, टमाटर, गाजर या बीटरूट, चुकंदर। चलिए प्रसाद नायक जी आपका भी नाम ले लिया, ठीक है। बताइए क्या होगा? लाइकोपीन एक प्रकार का हरित लवक है जो पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? पहले इस क्वेश्चन को करा चुके हैं, आज देखेंगे सब में। चलिए आकाशदीप कुमार ने सबसे पहले बताया टोमेटो। लाइकोपीन एक प्रकार का क्लोरोप्लास्ट है, हरित लवक है। फ्रेंड्स याद होगा एसएससी में जब क्लास कर रहे थे सेल, और सेल में पूरी तरीके से डिटेल से बताए थे इसको। देखिए कई लोग कह रहे हैं लीफ, भैया लीफ क्यों होगा, क्लोरोफिल होता है ना उसमें। देखो लीफ जो क्लोरोप्लास्ट है, पत्ता, यानी ये क्या होगा? क्लोरोफिल। टोमेटो लाइकोपीन के कारण लाल, कैरोट क्या होता है? कैरोटीन। और बीट रूट में क्या पाया जाता है? बीटानिन।
लीफ में chlorophyll, tomato, lycopene, carrot, carotene और बीटरूट बीटानिन। यानी जितने सारे ऑप्शन थे सब क्लियर, कोई कंफ्यूजन नहीं। चलिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए कि टोमेटो में कौन से एसिड पाए जाते हैं, क्योंकि पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि टोमेटो में कौन से एसिड पाए जाते हैं। आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि टोमेटो में कौन से एसिड होता है। देखिए एसएससी का क्लास कब होता है फ्रेंड्स? सिक्स टू सेवन GS की। चलिए देखिए next question, the best conductor of heat among the following is. निम्नलिखित में उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है। अल्कोहल, शराब, मरकरी, पारा, ईथर या वाटर, पानी। निम्नलिखित में उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक कौन सा है? चलिए बहुत बढ़िया, ऑक्जेलिक एसिड। यानी टोमेटो में क्या पाया जाता है? ऑक्जेलिक एसिड। बहुत बढ़िया। चलिए इसका बताइए, उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक कौन सा है? फ्रेंड्स सिल्वर नहीं है ऑप्शन में, पारा यानी मरकरी। मरकरी उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है किसमें? इन चारों ऑप्शन में। अदरवाइज सबसे अच्छा सुचालक की बात करें एयू, लेकिन महंगा होने के कारण हम लोग यूज नहीं करते हैं। Gold is greater than Ag is greater than copper is greater than aluminium is greater than iron. यानी जब अरेंज करने के लिए दे कि best conductor of electricity gold, silver, copper, aluminium और आयरन। ठीक है, चलिए मरकरी इज हैवी, मरकरी एक भारी है और सिल्वरी व्हाइट मेटल रजत श्वेत धातु है। चलिए magnetism at the centre of a bar magnet is, एक दंड चुंबक के केंद्र में चुंबकत्व में होता है। क्या होता है फ्रेंड्स? देखिए ऑप्शन, हाई मैक्सिमम उच्च अधिकतम होता है चुंबकत्व, या लगभग शून्य, मिनिमम और मैक्सिमम न्यूनतम या अधिकतम, या ऑल ऑफ द अबव।
चलिए बताइए, magnetism at the centre of a bar magnet is, एक दंड चुंबक के केंद्र में चुंबकत्व डैश होता है। चलिए बहुत बढ़िया, जिसने कहा जीरो बिल्कुल राइट, बिल्कुल राइट, सही है। क्या होगा? जीरो। कैसे? As the middle of the magnetic lines are far away, यानी दोनों के बीच में देखिए, लेकिन on another end of the poles are close to each other, that is why at the center the magnetic force is less than the poles. यानी चुंबकीय रेखाएं बीच में एक दूसरे से बहुत दूर होते हैं और ध्रुवों पर एक दूसरे के करीब होते हैं। यही कारण है कि केंद्र में चुंबकीय बल ध्रुवों से कम होता है। ठीक है, next question, in human digestive system the process of digestion starts in, मानव पाचन तंत्र में पाचन की प्रक्रिया कहां से शुरू होती है? ओएस्फेगस, ग्रसनी, बकल कैविटी, मुख गुहा, ड्यूडेनम, पक्वाशय या स्टोमैक, अमाशय। In human digestive system the process of digestion starts in, मानव पाचन तंत्र में पाचन की प्रक्रिया कहां से शुरू होती है? चलिए बताइए क्या होगा? बकल कैविटी, ओएस्फेगस, ड्यूडेनम या स्टोमैक। चलिए माउथ तो ऑप्शन नहीं है फ्रेंड्स। देखिए बकल कैविटी यानी मुख गुहा। The buccal cavity is more commonly known as the mouth, यानी माउथ के जगह पे एग्जामिनर क्या यूज करता है, क्या करेगा? बक्कल कैविटी, इसलिए कंफ्यूजन नहीं। And it is the beginning of the digestive system for human. क्यों होता है फ्रेंड्स? बिकॉज सलाइवा, जो लार है निकलता है क्या है? अमाइलेज। ये लार से निकलता है, सलाइवा से निकलता है, इस कारण से पाचन तंत्र हमारा आरंभ हो जाता है कहां? मुंह में स्थित बक्कल कैविटी से। And animals like buccal cavity lies in mouth. और फाइनली अंतिम रूप से कहां पचेगा? स्मॉल इंटेस्टाइन।
यानी छोटी आंत में कंप्लीट होगा पच, पचना। आरंभ कहां से होगा? मुंह से, बकल कैविटी से, और अंतिम कहां होगा? स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत में। ठीक है, अब छोटी आंत है तो नाम का छोटी आंत है, लेकिन सबसे लंबी होती है ये, दैट मीन्स अप्रॉक्स सेवन मीटर इसकी लंबाई है। ठीक है, आई बात है समझ में? चलिए, which of the following pairs has open type of circulatory system? निम्नलिखित में से किन जोड़े में परिसंचरण तंत्र का खुला प्रकार है? अर्थवर्म एंड लीच, केचुआ और जोंक, मैन एंड वेल, मनुष्य और व्हेल, कॉकरोच और सिल्वर फिश, टैडपोल लार्वा और मछली। चलिए बताइए, निम्नलिखित में से किन जोड़े में परिसंचरण तंत्र का खुला प्रकार है? चलिए हरीश यादव जी, मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया। हाँ फ्रेंड्स, आईपीएल पहले प्रेफर करिए, क्योंकि आईपीएल से कई सारे क्वेश्चंस आएंगे railway में आपके। भैया पढ़ लो, दो महीना समय है, दो महीना जमकर पढ़ लीजिए, इसके बाद नहीं तो फिर नेक्स्ट ईयर भी आईपीएल आएगा, लेकिन railway की वैकेंसी नहीं आएंगी आपके। कॉकरोच एंड सिल्वर फिश, क्या होगा आंसर? देखिए, open type of circulatory system is found in Mollusca and Arthropoda. Mollusca जो ग्रुप है और आर्थ्रोपोडा दोनों में पाया जाता है। मोलस्का का एग्जाम्पल हो गया आपके कॉकरोच और आर्थ्रोपोडा का एग्जाम्पल हो गया fish. That means open type of circulatory system is found in Mollusca and Arthropoda. Both cockroach and silver fish have open type of circulatory system. In this type of circulatory system, the blood flows through open spaces called lacunae and sinus. आई बातें समझ में कि खुली प्रकार की परिसंचरण प्रणाली मोलस्का और आर्थ्रोपोडा में पाई जाती है, जिसका एग्जाम्पल क्या हो गया? कॉकरोच और सिल्वर फिश। ठीक है, चलिए देखिए next question. The concept of judicial review in our constitution has been taken from the constitution of. चलिए अजय तिवारी जी मोस्ट वेलकम। हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की अवधारणा को किस देश के संविधान से लिया गया है?
यूके, यूएसए, कनाडा या यूएसएसआर। चलिए, हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की अवधारणा को किस देश के संविधान से लिया गया है? चलिए, बहुत बढ़िया, option number 2। Judicial review is adopted in the constitution of India from judicial review in United States. देखिए, कोई फ्रेंड्स कह रहे थे सर सर्कुलेटरी सिस्टम क्या है, समझते हैं, पहले इसको देख ले। यानी जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक समीक्षा यूएसए के संविधान से लिया गया है। और भारत के जो आर्टिकल की बात करें, भारतीय संविधान के आर्टिकल की बात करें तो in the Indian constitution judicial review is dealt with under several articles. तो कौन से आर्टिकल्स? आर्टिकल 13, 32, 131, 136, 143, 226 एंड 246। दो इसमें इंपॉर्टेंट ज्यादा इसलिए आर्टिकल 32 is known as constitutional remedies, जिसको हम लोग बोलते हैं संवैधानिक सुरक्षा। यानी संवैधानिक सुरक्षा जो है आर्टिकल 32, वो सुप्रीम कोर्ट रीट जिसको बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट रीट जारी करेगा article 32 known as constitutional remedies, और हाई कोर्ट रीट जारी करेगा 226 known as constitutional remedies, that means writ. Writ कितने प्रकार के? There are 5 types of writs. Writ 5 प्रकार के होते हैं। अब रीट की चर्चा कौन-कौन है, क्या है, क्वेश्चंस को लेकर आएँगे और क्लियर तरीके से समझेंगे, ठीक है। चलिए, the normal temperature of human body on the Celsius scale and Fahrenheit scale is respectively. Celsius scale और फ़ारेनहाइट स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान क्रमशः है 37 degree Celsius and 98.6 degree Fahrenheit, 37 degree Fahrenheit and 98.6 degree Celsius, 37 degree Celsius and 96.8 degree Celsius, 37 degree Fahrenheit and 96.8 degree Fahrenheit. चलिए, एक साथ दोनों चीज कवर हो जाएँगे, चाहे सेल्सियस की बात करें या फ़ारेनहाइट की बात करें।
चलिए बताइए क्या होगा। सेल्सियस स्केल और फ़ारेनहाइट स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान, ऑप्शन नंबर 1। यानी सेल्सियस की बात करें तो हमारा नॉर्मल टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट की बात करें तो हमारा नॉर्मल टेम्परेचर 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। क्योंकि फ्रेंड्स या तो सेल्सियस पूछेगा या फ़ारेनहाइट पूछेगा, मैंने क्या किया, दोनों को कंबाइंड कर दिया कि एक क्वेश्चन में हम ज्यादा से ज्यादा चीजों को एब्जॉर्ब कर सकें। ठीक है, चलिए, the award given for outstanding performance in sports is, खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है द्रोणाचार्य पुरस्कार, पद्मश्री अवार्ड, भारत रत्न या अर्जुन अवार्ड। चलिए, टेक अ स्टार मेरा सही है सर, बहुत बढ़िया। चलो बताओ, the award given for outstanding performance in sports is, हाँ ए के पांडे जी, माइनस फोर्टी पर दोनों तापमान क्या होगा, इक्वल होगा, बराबर होगा। चलिए बताइए क्या होगा खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाने वाला अवार्ड, अर्जुना अवार्ड। बहुत बढ़िया। देखिए पद्मश्री और भारत रत्न ये क्या है, क्या हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। चलिए इसको जरा देख ले, समझा देते हैं। 1961 में स्थापित अर्जुन पुरस्कार खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। यहां ये बातें समझ में, पद्मश्री और भारत रत्न ये हायर सिविलियन अवार्ड 1954 में इसकी स्थापना की गई थी। द्रोणाचार्य अवार्ड, ये द्रोणाचार्य से मतलब क्या हो गया, याद करिए महाभारत, जो द्रोणाचार्य क्या करता था, अर्जुन और कर्ण सबको क्या करता था, टीचर के रूप में शिक्षा देता था। तो द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है किसको, तो कोच को। किसको दिया जाएगा, कोच को दिया जाएगा। जो इस बार बीसीसीआई ने द्रोणाचार्य पुरस्कार के लिए राहुल द्रविड़ के नाम का सिफारिश किया गया है। कोई कंफ्यूजन नहीं, आई बातें समझ में? चलिए next question, in which constitutional amendment act seats of Lok Sabha were increased from 525 to 545? किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत लोकसभा सीटों में 525 से 545 तक बढ़ोतरी हुई थी?
Twenty first constitutional amendment act 1967, इक्कीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ, forty second constitutional amendment act 1976, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर, fifty second constitutional amendment act 1985 and thirty first constitutional amendment act 1973। चलिए बताइए, किस संवैधानिक संशोधन के तहत लोकसभा सीटों में 525 से बढ़ाकर 545 की गई है? चलिए बताइए क्या होगा फ्रेंड्स? फ्रेंड्स 44 तो ऑप्शन में है भी नहीं। देखिए thirty first constitutional amendment act 1973, इक्कीसवां संविधान संशोधन से सिंधी भाषा को पंद्रहवां लैंग्वेज के रूप में आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। यानी <clears throat> twenty first constitutional amendment act 1967 से सिंधी को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया पंद्रहवीं भाषा के रूप में, फिफ्टींथ लैंग्वेज के रूप में। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 से प्रस्तावना में, प्रिएम्बल में तीन बातें जोड़ी गई, इंटीग्रिटी, अखंडता, सोशलिस्ट समाजवादी और सेकुलर धर्मनिरपेक्ष। यानी प्रस्तावना में तीन बातों को जोड़ा गया, अखंडता, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976। कुमार सानू जी बताएंगे, परेशान ना होइए। फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1985 से दसवां अनुसूची, दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया। क्या जोड़ा गया? दल बदल कानून। दल बदल कानून। आई बातें समझ में? हमने ट्वेंटी फर्स्ट को भी देखा, फोर्टी सेकेंड को भी देखा, फिफ्टी सेकेंड को भी देखा और थर्टी फर्स्ट का तो आंसर ही है आपके। Forty second constitutional amendment is known as mini constitution.
यानी मिनी संविधान के नाम से बयालीसवें संविधान संशोधन को जाना जाता है। Forty second constitutional amendment is known as Indira constitution, Indira संविधान। ठीक है, देखिए अब इसे देख लें। By thirty first constitutional amendment act 1973, यानी इकतीसवां संविधान संशोधन 1973 में लोकसभा की सीटें 525 से बढ़ाकर 545 की गई, लेकिन केंद्र शासित प्रदेशों में लोकसभा के प्रतिनिधित्व को 25 से घटाकर 20 कर दिया गया है। फ्रेंड्स 2001 में 545 से बढ़ाकर 552 कर दिया गया है। जो किसी फ्रेंड्स ने कह रहा, किसी ने टाइप किया 2025, गलत, जिसकी संख्या 2026 तक नहीं बढ़ाई जाएगी। तो 552 को कैसे डिफाइन करें, देखिए गौर से समझिएगा। 530 ये किसके लिए, राज्यों के लिए। 12 यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश के लिए, एक मिनट, 13 कितना हो गया 543 प्लस 2 एंग्लो इंडियन, आंग्ल भारतीयों के लिए कितनी हो गई 545। और जो 7 सीटें रिजर्व है, जब पार्लियामेंट को लगेगा कि केंद्र शासित प्रदेश में सीटों की संख्या कम हो गई है, उसे बढ़ा दिया जाएगा। जो कब तक फिक्स रहेगा ये 2026 तक। नीरज चौधरी जी परेशान ना होइए rrb एग्जाम को डेट को लेके, अभी क्लियर नहीं हुआ है, जैसे ही क्लियर होगा बता दिया जाएगा, आपको सबसे पहले जानकारी मिलेगी। ठीक है, इसलिए परेशान ना होइए, बस एग्जाम का सेशन का मजा लीजिए, क्वेश्चंस को समझिए कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। देखिए हो सकता है ये 13 जो है ये पूछे कि सबसे ज्यादा लोकसभा सीट किस केंद्र शासित प्रदेश में है, यानी 7 प्लस 6, 7 कहां दिल्ली में और 6 कहां, तो 7 केंद्र शासित प्रदेश में, 7 दिल्ली, जो 6 बचा अदर में। एंग्लो इंडियन क्या है, देखिए चुनचुन चौधरी जी मैं बताऊं, एंग्लो इंडियन यानी आंग्ल भारतीय। 1950 के बाद कई सारे अंग्रेज भारत में ही रह गए, तो भैया भारत में रह गए तो उनकी भी प्रतिनिधित्व चाहिए, उनका भी रिप्रेजेंटेटिव चाहिए। तो जब लोकसभा का इलेक्शन होता है तो प्रत्येक लोकसभा के इलेक्शन के बाद राष्ट्रपति 2 एंग्लो इंडियन का नॉमिनेट करते हैं, नामित करते हैं।
ठीक है, चलिए चलिए प्रतिम सिंह नाम बोल दिया आपका। The greater Himalayas are also called as, महान हिमालय को डैश भी कहा जाता है, हिमाद्री, सह्याद्री, असम हिमालय या शिवालिक। चलिए बताइए महान हिमालय को किस नाम से जाना जाता है? चलिए हरिओम सर ने बहुत बढ़िया बात कही, स्टडी पे ध्यान दो, नाम पर नहीं। बहुत बढ़िया। महान हिमालय को किस नाम से जाना जाता है? चलिए बताइए क्या होगा? देखिए महान हिमालय को हिमाद्री के नाम से जानते हैं। हिमालय को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से भाग? द ग्रेटर हिमालय पहला, ग्रेटर हिमालय महान हिमालय, दूसरा मिडिल हिमालय, मध्य हिमालय। मध्य हिमालय को अलग-अलग नाम से जानते हैं, कहें हिमाचल हिमालय, उत्तराखंड हिमालय, और जो तीसरा है आपका शिवालिक। कभी-कभी क्वेश्चन आएगा हिमालय के आउटर या साउदर्न, यानी हिमालय की बाहरी भाग या हिमालय का दक्षिणतम भाग क्या कहा जाएगा? शिवालिक। और सह्याद्री क्या है friends? Sahyadri is known as western, known as western Ghat. पश्चिमी घाट को सह्याद्री के भी नाम से, सह्याद्री के नाम से भी जानते हैं। आई बातें समझ में? यानी ग्रेटर हिमालय को हिमाद्री या कहें abode of snow, abode of snow, बर्फ की चादरें, यानी हिमाद्री यानी जितनी भी जो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ हैं उसके जो अधिकांशता ओरिजिनेट है वो कहां से? <clears throat> हिमाद्री से। कोई कंफ्यूजन नहीं यहां तक? चलिए हिमालय की बात करें, थोड़े से और क्वेश्चन जोड़ दे फ्रेंड्स। हिमालय एग्जाम्पल किसका है? न्यू फोल्ड mountain. नवीन वलित पर्वत का उदाहरण कौन सा है? ग्रेटर हिमालय, यानी पूरे हिमालय की बात कर दें, क्वेश्चन क्या आएगा? हिमालय का उदाहरण किस पर्वत का उदाहरण है? Himalaya is a new fold mountain. Himalaya एक नवीन वलित पर्वत है जिसकी हाइट 8848 मीटर है। चलिए देखिए next, sea water can be purified by the process of. समुद्री जल डैश की प्रक्रिया द्वारा शुद्ध किया जा सकता है। डिस्टिलेशन आसवन, इवोपरेशन वाष्पीकरण, फिल्ट्रेशन निस्पंदन या फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन अंशतः आसवन। चलो कई सारे फ्रेंड्स कह रहे हैं सर सोनम कपूर की शादी, भैया जॉब ले लो ना तो तुम्हारी शादी नहीं होगी, फिर कहते फिरोगे। चलो जल्दी बताओ, समुद्री जल की प्रक्रिया किस प्रक्रिया द्वारा शुद्ध किया जा सकता है? डिस्टिलेशन यानी वाष्पीकरण, आसवन, सॉरी वाष्पीकरण से नहीं brother. Distillation is a process of separating the component substances from a liquid mixture by selective evaporation and condensation. दोनों को मिलाएंगे, इवोपरेशन प्लस कंडेंसेशन यानी संघनन, कंडेंसेशन संघनन और वाष्पीकरण, दोनों की सम्मिलित प्रक्रिया को क्या कहा जाएगा? आसवन। क्योंकि केवल वाष्पीकरण कहेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा फ्रेंड्स। अब मान लीजिए तालाब की पानी है, एवोपरेशन वाष्पीकरण से क्या, या फिर मटका का पानी है जो ठंडा होता है वो हो गया एवोपरेशन वाष्पीकरण, ठीक है। चलिए, the element used for making solar cells is, सौर सेल को बनाने हेतु उपयोग किया जाने वाला तत्व है मैग्नीशियम, सोडियम, कैल्शियम या सिलिकॉन। चलिए, सौर सेल को बनाने हेतु उपयोग किया जाने वाला तत्व है मैग्नीशियम, सोडियम, कैल्शियम या सिलिकॉन।
चलो जल्दी बताओ क्या होगा। Silicon, very good. Silicon is a very common element. Silicon एक बहुत ही आम तत्व है, but is normally bound in silica और सिलिका सैंड, लेकिन आमतौर पर यह सिलिका या सिलिका रेत में बंधे होते हैं। सिलिकॉन की बात करें तो जितने भी आईसी चिप होते हैं कंप्यूटर में, इंटीग्रेटेड सर्किट, कभी-कभी फुल फॉर्म पूछता है एग्जाम में, आईसी का फुल फॉर्म इंटीग्रेटेड सर्किट किसका बना होता है? सिलिकॉन धातु का बना होता है। चलिए, the chemical name of quartz is, quartz का रासायनिक नाम क्या है? Calcium oxide, calcium phosphate, silica या सोडियम सिलिकेट। चलिए बताइए, क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम क्या है? कैल्शियम ऑक्साइड है, कैल्शियम फॉस्फेट है, सिलिका है या सोडियम सिलिकेट। रिजवान खान जी, मैं, मैं रिप्लाई दे दूं। देखिए, कल ही कहा गया था कि मैथ्स गुरु आपके छुट्टी पे हैं, इस कारण से अभी कुछ दिन क्लासेस आपके 10 बजे के बजाय नौ पी एम, 9 पी एम पे चलेंगी। जैसे ही रीजनिंग खत्म हुआ 8 से 9, 9 से 10 आपकी वीडियो GS की हो जाएंगी, ठीक है। चलिए, सोडियम सिलिकेट, कई सारे मित्र को लगा होगा सर सिलिका क्यों नहीं, भैया सिलिका नहीं होगा, इसका रासायनिक नाम देख लें, रासायनिक फॉर्मूला देख लें, तब बातें आएंगी समझ में। देखिए, the chemical name of quartz is sodium silicate. Sodium silicate is the common name for compounds with the formula N A two N A two S I O three, यानी सोडियम सिलिकेट, जबकि सिलिका का फॉर्मूला एस आई ओ टू। क्या होगा? शैलेंद्र कुमार ने कहा सेमीकंडक्टर सिलिकॉन, बहुत बढ़िया। पूजा शर्मा जी, आज रीजनिंग क्लास नहीं हुई, रीजनिंग की सर छुट्टी पे कल कंटिन्यू हो जाएंगी। कल से आपकी जो क्लास है रीजनिंग और मैथ, सॉरी GS, वो कंटिन्यू चलेंगे एट टू नाइन और nine to ten. What kind of a plant is Nymphaea alba? Nymphaea alba किस प्रकार का पौधा है? मैंग्रोव, डेजर्ट प्लांट, मरुस्थलीय पौधा, माउंटेनियस प्लांट, पहाड़ी पौधा या एक्वेटिक प्लांट, जलीय पौधा। चलिए बताइए क्या होगा कि निम्फिया अल्बा किस प्रकार का पौधा है? मैंग्रोव है, मरुस्थलीय पौधा है, पहाड़ी पौधा या जलीय पौधा है। चलिए बताइए क्या होगा इसका आंसर।
चलो जल्दी जल्दी बताओ आंसर क्या होगा इसका। निम्फिया अल्बा is aquatic plant, यह एक जलीय पौधा है। देखिए इसके बारे में कुछ, Nymphaea alba is an aquatic plant, यह एक जलीय पौधा है। इसे यूरोपीय श्वेत water lily, that mean it is also known as European water white water lily. अब देखिए आने वाले समय में क्वेश्चंस कैसे आएंगे। यूरोपीय श्वेत वाटर लिली का बॉटनिकल नेम क्या है? यस व्हाइट वाटर लिली या श्वेत नील कमल, that means ये क्या बॉटनिकल नेम है। यह मूल रूप से उत्तरी अफ्रीका, समशीतोष्ण एशिया, यूरोप और उष्णकटिबंधीय एशिया यानी भारत। भारत कहां है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, यानी भारत ट्रॉपिकल रीजन में आता है। ये हो गया, देखिए इक्वेटर, ये साढ़े तेईस डिग्री, यानी थोड़ी इक्वेटर और थोड़ी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानी कहां? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में भारत आता है। ठीक है, चलिए देखिए next question, the tenth BRICS summit will be held in, दसवीं ब्रिक्स सम्मेलन डैश में आयोजित किया जाएगा। Pretoria South Africa, Saint Petersburg Russia, New Delhi India या जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका। चलिए बताइए क्या होगा। चलो जल्दी जल्दी बताओ क्या होगा जवाब इसका। दसवीं ब्रिक्स सम्मेलन डैश में आयोजित किया जाएगा। बताओ फ्रेंड्स क्या होगा आंसर इसका। दो साउथ अफ्रीका है फ्रेंड्स, साउथ अफ्रीका देख के टाइप करें, दो साउथ अफ्रीका है आपके, प्रिटोरिया भी है और जोहान्सबर्ग भी है। और पहले भी हम लोग ब्रिक्स के बारे में चर्चा कर चुके हैं, गलत तो नहीं होनी चाहिए। देखिए the tenth edition of the annual BRICS, BRICS में कितने देश? Brazil, Russia, India, China, South Africa. Summit will be held in Johannesburg, South Africa in 2018। यानी ब्रिक्स का वार्षिक दसवां संस्करण 2018 में दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में आयोजित किया जाएगा।
ठीक है, चलिए, which is the longest national highway in India? Bharat में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? N H seven, N H forty four, N H ten या एन एच फाइव? चलिए बताइए, भारत में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? बरखा सिंह पहले तो पढ़ा चुके हैं ये, फिर भी अगर रॉन्ग हो जाता है तो बड़े दुख की बात है, क्योंकि आप तो गलत नहीं होने चाहिए, पढ़ा हुआ चीज है ना। चलो बताओ, सबसे लंबी एनएच कौन सी है? एनएच फोर्टी फोर। कई लोगों को लग रहा होगा कि सर एनएच सेवन है, आपने एनएच फोर्टी फोर क्यों कहा? एनएच सेवन था, अब ये चेंज हो गया फोर्टी फोर। कैसे? देखिए, NH forty four is the longest national highway in India. It makes the north south corridor and is officially listed as running over 3745 kilometre. सैंतीस सौ पैंतालीस, जो कहां से कहां तक? श्रीनगर से कन्याकुमारी तक। देखिए, लोग जानते थे पहले एनएच सेवन, जिसकी अगर डिस्टेंस की बात करें 2369 किलोमीटर। कैसे याद रखें फ्रेंड्स? टेबल याद होगा, तेईस तिया उनहत्तर, ट्वेंटी थ्री थ्री जा सिक्सटी नाइन। कहां से कहां तक? वाराणसी टू कन्याकुमारी। लेकिन अब क्या हो गया कि श्रीनगर से लेकर वाराणसी तक जोड़ दिया गया और फिर वाराणसी से कन्याकुमारी यही कंटिन्यू हो गया तेईस सौ उनहत्तर किलोमीटर में। यानी इसीलिए मैंने ऑप्शन नंबर सेवन भी डाला ताकि जो कंफ्यूजन आपका है दिमाग में वो क्लियर हो जाए। जब आपके ऑप्शन में सेवन है या फोर्टी फोर नहीं है और नन ऑफ दीज है तब नन ऑफ दीज, और अगर नन ऑफ दीज ऑप्शन में नहीं है और फोर्टी फोर भी नहीं है तब सेवन, और अगर सेवन और फोर्टी फोर दोनों है तो जैसा क्वेश्चन में आपके था। किस राज्य, कितने राज्यों में यह जाएगा? इलेवन स्टेट।
देखिए कितने क्वेश्चन बनेंगे। एनएच 44 कितने राज्यों में क्रॉस करता है? 11 राज्यों में। कौन कौन? जम्मू कश्मीर 1, पंजाब 2, हरियाणा 3, दिल्ली 4, यूपी 5, एमपी 6, महाराष्ट्र 7, तेलंगाना 8, आंध्र प्रदेश 9, कर्नाटक 10 एंड तमिलनाडु 11। आई बातें समझ में? कोई कंफ्यूजन नहीं? चलिए, तो ये थे आप आज के लास्ट क्वेश्चन, और जब कल मिलेंगे तो कल फिर मिलेंगे इसी तरीके से कुछ मजेदार क्वेश्चंस के साथ। लेकिन टाइमिंग याद रहे 9 टू 10, जब तक आपके मैथ गुरु नहीं आ जाते हैं तब तक। तो कई सारे फ्रेंड्स अभी कंफ्यूज कर रहे थे कि सर वीडियो आज जल्दी स्टार्ट हो गई क्यों? इसीलिए स्टार्ट हो गया फ्रेंड्स, क्योंकि मैथ गुरु आपकी छुट्टी पे हैं, इस कारण से आपकी ब्रेक ना हो रीजनिंग के बाद, इस कारण से लगा दिया गया। Sir smallest which one please, ठीक है ओके। स्मॉलेस्ट की बात करें तो 47A जो केरल में है, जिसकी डिस्टेंस की बात करें तो ओनली 6 किलोमीटर, यानी सबसे छोटा राजमार्ग 47A जो केरला में है, जिसकी दूरी 6 किलोमीटर और सबसे लंबा 44। चलिए आई बातें समझ में। चलिए उम्मीद करें आज की वीडियो काफी पसंद आई होगी, और पसंद आए तो फ्रेंड्स लाइक और शेयर करना ना भूलें। लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि और कैसे कैसे क्वेश्चंस, किस किस सेक्शन से क्वेश्चंस लानी है। चलिए आज क्लास को रखें यहीं तक, फिर मिलेंगे इसी प्लेटफॉर्म पे और टाइमिंग आपके 9 से 10। तब तक एंजॉय करिए, स्टडी करिए। Okay bye, good night.
Subscribe करें Mahendra Guru YouTube channel, bell button पर क्लिक करते ही पाएं हर एक वीडियो की लेटेस्ट अपडेट।